बेलकम फ्रेंट्स आप देख रहे हैं PBR स्टडी इस वीडियो के 100% सही होने की मैं गारंटी लेता हूँ मैं राजकुमर एद्वनसी इस वीडियो में जो कुछ दिखाऊंगा बिलकुल सच दिखाऊंगा जिसका मैं पूरा जिम्मेदार हूँ आपसे बिनमर निवेदन है इस वीडियो को पूरा देखिएगा अभी हाल ही में चकबंदी लेकपाल की भरती आई है आपने देखा होगा और इसके बारे में बहुत सारी जनकारिया सोसल मीडिया पर वाइरल हो रही है पूर्व सरकार पर जातिवाद और परिवारवाद का ठीकरा फोड़ने वाली ये वरतमान सरकार आप इनके काम और कर्तू दोनों सामने देख सकते हैं अगर इस वीडियो को कोई भक्त देख रहे हैं तो उनसे यमारी बिन्नमर निवेदन है वो इसको ना देखें अगर देखें तो दिल थाम कर देखें और अगर जो कमेंट करें उसको सोच समझ कर करें अने था उसका परेडाम आप लोग खुद समझ सकते हैं ठीक ना तो चली आगे देखते हैं अभी हाल ही में चकबंदी लेकपाल की भरती आई है जिसमें टोटल 1364 पोश्ट है यह बिल्कुल साही पोश्ट है जो आप देख रहे हैं कुछ लोग सोच रहे होंगे फेक हैं तो मैं अभी उनको दिखाऊंगा इसको आनलाइन यह आप बातानीक दिमाग कैसे घूम गया कि 362 लगभग में अन्सूचित जाती के लिए पोश्ट दे दिया गया है बाकी भारत देश में निवास करने वाली सब फेज़ादा OVC काश्ट के लिए इसमें एक भी पद नहीं है सबका साथ सबका भी कास जी हाँ बिल्कुल इसका बिल्कुल आप सच्चा जीता जाकता उदारने यहाँ पे देख सकते हैं लेकिन इस वैकेंसी को करवा लें पूरा इतनी आउकात नहीं इस बात को भी गौर में रखना होगा और यह वैकेंसी जल्द ही जल्द कैंसिल हो ज लगते हैं अब सवाल यह उठता है आज के युवाओं का अगर उन्होंने आवेदन कर दिया था तो जो इसमें आवेदन सुल्क लगा क्या सरकार वापस करेगी अगर यह भारती रद होती है तो क्या वो सुल्क वापस होगा इस आवेदन को करने के लिए जो टाइम बरबा किया इस्टूडेंट ने अपना पढ़ाई से निकाल करके क्या वो सरकार वापस देगी अगर सरकार किसी अपने अधिकारी या फिर किसी मैनेजमेंट पर दोस्त लगाती है तो उसका जिम्मेदार कौन होता है क्या भीन सरकार के अनुमती के यह पोश्ट निकला या फिर य चाहते हैं जितने भी भक्त हैं उनसे हमारी बिनम्र निबेदन है कि वो अपना जो भी कमेंट लिखें सोच समझ कर लिखें और ये जो पोश्ट वाइरल हो रहे हैं सोचल मीडिया पर आप इसे देख रहे हैं मसूद मरा हाफीज डरा की नहीं मंदिर बना की नहीं रोजगा के बल पर नहीं बलकि इमानदारी और अच्छे कारियों से हो सकता है आप उन पर आरोप लगाते हैं वो आप पर आरोप लगाते हैं ये आरोप पर आरोप का काम नहीं है सरकार का काम होता है कि अपने जो में टार्गेट है उसको पूरा करना लेकिन सायद वो नहीं हो रहा ह एम्बूलेंसे से नाम हटवाना रासन कार्ड से नाम हटवाना जीलो का नाम बदल देना बाकि और भी कुछ ऐसे एक्जामपल आप देख सकते हैं इसके अलामा आप कोई वैकेंसी गिना दें मार्च दो हजार सतरा के बाद कोई वैकेंसी किलियर हुई एक दूसरे पर आरोप परतरोप लगाने से कुछ नहीं होने वाला आप लोगों से हमारी यही बिनमर नीवेदन होगी किरपा इस वीडियो को ज़्यादा फे ज़्यादा सेयर करें और हम आपको अब इसका प्रूप दिखाते हैं यह डिटियल कैसी सही है कैसी गलत है चलिए अब हम आपको इस ख़बर का प्रूप दिखाते हैं जो आप यहाँ पर उपर देख रहे हैं डिटियल इसको कॉफी कर लें डिस्किरप्शन में आपको यह लिंक मिल जाएगी इसको आप विजिट कर सकते हैं और अधिनस्त सेवा चैनायोग की वेब साइट से आप इस नोटिस को खुद डाउनलोड करके देख सकते हैं अगर किसी को कोई कंफ्यूजन हो रहा है तो दूसरा सवाल यह कि जो मैंने आपको पहले बता दिया कि अगर एक दूसरे पर आरोप पर तरोप लगाते हैं कि किसी गलती के करण यह हुआ तो आखिर यह गलती आपने तो कर दिया जिन अभर्थियों ने इसके लिए आबेदन किया क्या उनकी फीस वापस होगी और दूसरा नंबर जो उन्होंने सारीरिक और मानसिक नुकसान उठाया क्या उसकी भरपाई करेंगी आप यहाँ पर लगने वाले फीस के डिटियल आप देख सकते हैं जनरल और OBC वर्ग के लिए जो फीस है वो बराबर है और जैसे कि सभी में होता है वो SC और ST के लिए कम है लेकिन जनरल का तो सीट है 1002 OBC का तो 0 है यहाँ पर आप देख सकते हैं यह इदम साफ साफ आपको नोटिस के अंतरगात मैं पीडिया फाइल से दिखा रहा हूं अब अगर किसी को कोई कंफ्यूजन है तो वो कहीं और से कांटेक्ट कर सकता है 1364 पोश्ट टोटल हैं जिसमें से 1002 जनरल के लिए है 18-40 वर्स की उम्र निर्धारित की गई है अनुसूचित जनजाती के लिए कोई भी पोश्ट नहीं है पिछला वर्ग के लिए यानि कि OBC के लिए कोई भी पोश्ट नहीं है आपको पता होना चाहिए कि पूरे भारत व हो रही है जो लोग यादो जाती पर बिसेश परत्यरोप लगाते हैं उनसे मैं बिसेश रिक्वेस्ट करना चाहता हूं आप इसको अंग खोल कर देखें और मैं किसी जाती या किसी बिसेश पार्टी से संबंधित या प्रेरित कोई भी निवज या खबर आपको नहीं हैं तो हमारा किसी से कोई नफरत या किसी से कोई विसेश परेम नहीं है बस आप लोगों को जो दिखा रहे हैं वो सच दिखा रहे हैं इससे संबंधित बहुत सारी रिक्वेस्ट हमारे पास OBC जो कॉश्ट से बिलाउंग करते हैं इस्टूडेंट की आ रही थी कि इसके ब वक्त भी जुड़े होंगे आप लोग इस वीडियो को जादा फे जादा सेयर करें हमारी आपसे कोई नफरत या फिर कोई हमारी आपसे प्रॉबलम नहीं है बस सवाल ये सरकार से है अगर आप अच्छे हैं तो आप दूसरे पर आरोप लगा सकते हैं लेकिन अगर अगला क गंगा जल से धुला गया लेकिन उसका परडाम क्या हुआ हो तो वही सब रहा है अनिल्यादों को लोग से वायोक से हटा दिया गया क्या उसके बाद धांदली नहीं हुई क्या उसके बाद सेसी का पेपर नहीं लीक हुआ क्या उसके बाद कोई गलत काम नहीं हुआ तो मैं आपकी पढ़ाई से संबंदित कलास होंगी हमारा आपसे कोई न तो जुस्मनी है और न फ्रेम है आपसे हमारी बिन्नमर निवेदन है इस बात को देश हित में सोचें पार्टी या फिर किसी बिसेस मुल्क और समुदाय के सपोर्ट में नहीं अज के लिए बस इतना ही फिर से में लेंगे नेक्स्ट वीडियो में थैंक्यू